हलो गाईस कैसे हैं आप सभी दोस्तों अगर आप अपने PC ये लैप्टॉप में कमला हॉरर गेम को डाउनलोड करना चाहते होंगे तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा हिलफूल होने वाला है जो इसको डाउनलोड करने का रियल तरीका है लैप्टॉप या PC में उसी को बताने वाला हूँ और सबसे सरल तरीका रहेगा बहुत ही असानी से आप डाउनलोड कर पाऊगे और ये गेम आपके PC लैप्टॉप में चलेगा या नहीं चलेगा वो भी आपके चलके आपको बताने वाला हूँ और अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगेगा दोस्तों लाइक जरूर से कर लिजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन में से आल नोटिपिकिशन को आउन कर लिजिए तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों ये गेम जो है इंटरनेट में लाउंच तो हुआ है लेकिन PC में डाउनलोड करने के लिए इसके अलावा और कहीं भी अविलिबल नहीं है कहीं से भी आप डाउनलोड नहीं कर सकती है अभी के समयमें और स्टीम में डाउनलोड करने का तरीका में आपको बताने हो लेकिन क्या होता है गेमिंग स्टोर है यह PC और लेप्टाप दोनर के लिए आता है जितने यह लिख करके सर्च कर सकते हैं कमला होरर गेम और उसके बाद यहाँ पर आएगा उसमें आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर install stream का option आपके में आ जाएगा और अगर ऐसा कुछ option आपके में नहीं आता तो डारेक्ट आपको अपने ब्राउजर में stream लिख करके सर्च करना है जब क्लिक करेंगे उसके बाद इसका exe file हमारे pc में डाउनलोड हो जाएगा simply इसमें हम लोग को क्लिक करना है और उसके बाद yes का option आएगा आपके सामने उसको yes कर लेना है उसके बाद इसमें से next करना है अब हम लोग को stream को अपने pc में इंस्टॉल करना पड़ेगा यहाँ पर destination folder हम लोग को select करने के लिए बोला जा रहा है तो इसको select करते समय एक बात का आपको ध्यान रखना है आपको कोई ऐसा drive को select करना है जिसमें थोड़ा बहुत space खाली रहे और जो सबसे ज़्यादा fast drive रहे तो उससे game open होने में भी ज़्यादा असानी होता है तो इसी तरीकी से आप select कर सकते हैं उसके बाद install का आपके सामने option आएगा तो simply इसमें click करना है उसके बाद आपके PC में install हो जाएगा फिर इसको आपको open करना है अब इस team जब first time open करोगे तो इस तरीके का interface आपके सामने होगा तो इसमें अगर आपका पहले से account होगा तो उसको sign in कर सकते हो न इसको हम लोगों check करना पड़ेगा उसके बाद continue पर click करना है continue पर जब click करेंगे दोस्तों तो आप जो email id डाले हो उस email id को browser में open करना पड़ेगा उसमें एक mail आया होगा जिसमें एक link रहता है उस link को आपको click करना रहता है जैसे ही click करेंगे आपका account create हो जाएगा उसके बा password create करेंगे उसके बाद फिर से आपके सामनी यही screen in आ जाएगा उसी जो नया account बनाया हो उसको यहाँ पर sign in करना है अब यहाँ पर हम लोग को अपना username को डालना रहता है email id नहीं डालना है ठीक है तो username को यहाँ पर हम एंटर कर लेते हैं अब उसके बाद यहाँ पर हम इस तरीके के interface आपके सामने आना चाहिए अगर नहीं आ रहा होगा तो यहाँ पर store का option रहेगा simply इसमें आपको क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर जो search वाला option है इसमें आपको game का नाम लिग करके search करना है अब यहाँ पर जो first वाले option में ही आपको click करना है अब इसमें आ हुआ है यह recommended वाला नई भी रहेगा तब भी चलेगा लेकिन यह minimum वाला जो है यह आपके PC में कम से कम होना ही चाहिए चार्ज भी रेम चाहिए ज्यादा नहीं है चार्ज भी सभी के में रहता है लग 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 और ग्राफिस कार्ड भी एकदम basic समंगा हुआ है तो आपके PC में मेंच करके देख सकते हैं अगर यह system configuration आपके PC में होगा तो अराम से यह game को आप खेल सकते हैं अगर नहीं भी होगा तब भी थोड़ा बहुत लेक करेगा लेकिन खेल सकते हो अब इसको download करना है अपने PC में तो simply a to cart के option में आपको क्लिक करना रहेगा उसके बद view my cart का option आपके सामने आएगा simply इसमें हम लोग को क्लिक करना है अब उसके बद यहां पर से आपको for my account को select करना रहेगा और यहां पर continue to payment का option रहेगा इसमें हम लोग को क्लिक करना है अब payment करते समय भी कुछ कुछ चीजों का ध्यान रखना है उसको भी मैं आपको बता देता हूं इसे ही select करोगे उसको आपको ध्यान रखना है आपको एक बार internet में search कर लेना है what is my IP address और वो जो IP address रहेगा उसको देख लेना है वो कहां का है जिस location का IP address दिखाते रहेगा उसी state को यहां पर डालना पड़ेगा ऐसा इसलिए क्योंकि IP address अगर दूसरी state का दिखाई दे रहे तो यह purchase complete नहीं हो पाता payment करने जाते हैं तो वहाँ पर अठक जाता है इसकार से IP address के अनुसार से आपको location डालना है अपना location नहीं डालना है उसके बाद mobile number डालना है continue पर click करना है उसके बाद फिर से आपके सामने यही सब option आएगा तो उन सब को भी fill करना है और postal code वागर को same to same जैसे बताया हूँ ऐसे ही डालना है उसके बाद फिर से आपको payment करने को option आएगा payment आपको कर लेना है payment कर लोगे उसके बाद एक और problem आता है इस टीम में जब हम payment कर लेते हैं उसके बाद हमार गेम जो है यहाँ library का जो option है इसी में 100 होना चाहिए लेकिन यह कई बार आय library में 100 होने में time लग जाता है अब library में जैसे ही आएंगे तो आपके सामने गेम रहेगा तो इसी तरीके से यहाँ पर option आ जाएगा तो simply उसमें क्लिक करना रहेगा जैसे कि इसी के example लेकर करके मैं चलता हूँ अगर library में आपके 100 होने लगेगा उसको आपको क्लिक करना है उ तो इसी तरीके से दोस्तों आप अपने PC या laptop में बहुत ही easily इस game को install कर सकते हो और सबसे कम price और original game इसी में आपको मिलने वाला है So I hope guys आज की ये वीडियो आप से भी के लिए helpful होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगात लाइक जरू से कर लीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में से आल नोटिपिकेशन को on कर लीजिए तो चलिए अब मिलते हैं हमारे किसी और वीडियो के साथ अभी के लिए सभी को बैबै